आज हम बात करेंगे भारतीय इतिहास के उस काल के बारे में जिसे विद्वानों ने भारतीय इतिहास का स्वर्णिम काल कहा है। किसी ने इसे पुनर्जागरण काल तो किसी ने क्लासिकल युग की संज्ञा दी है। उस काल के बारे में जिसमें एक से बढ़कर एक प्रतापी शासक हुए, उस काल के बारे में जिसमें कई महान साहित्यकार, गणितज्ञ और खगोलविद हुए जिन्होंने न सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया में नाम कमाया। मैं बात कर रहा हूं गुप्त काल की। मेरा नाम है रवि और आप देख रहे हैं History 360। आज का हमारा टॉपिक है गुप्त काल, लेकिन आज की इस टॉपिक में हम गुप्त काल का राजनीतिक इतिहास नहीं पढ़ेंगे। आज का हमारा टॉपिक रहेगा गुप्तकालीन साहित्य का। गुप्त काल के दौरान कौन-कौन से ऐसे साहित्यकार हुए, कौन-कौन से ऐसे गणितज्ञ, खगोलविद और रसायन शास्त्री या ऐसे आयुर्वेदाचार्य हुए जिन्होंने इस फील्ड में कुछ महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना की। तो इसी पर हमारा टॉपिक बेस्ड रहेगा। राजनीतिक इतिहास की हम व्याख्या नहीं करेंगे, लेकिन उसकी कुछ चर्चा हमें जरूर करनी चाहिए। जैसे जिस काल के बारे में हम पढ़ रहे हैं उस काल के कुछ महत्वपूर्ण शासकों के बारे में हमें पता होना चाहिए कि उनका क्रम क्या है, भले ही उनका राजनीतिक इतिहास हम न पढ़ें। तो जैसे इस काल की हम बात कर रहे हैं तो इस काल की स्थापना किसने की, इसके पहले शासक माने जाते हैं श्रीगुप्त, जिन्होंने 275 ईस्वी में श्रीगुप्त, जिनका काल माना जाता है 275 ईस्वी के आसपास का। हालांकि कोई स्वतंत्र शासक ये नहीं रहे होंगे, ऐसा अनुमान लगाया जाता है, किसी अन्य शासक के अधीन सामंत रहे होंगे। तो इसीलिए इस वंश का वास्तविक संस्थापक है वो चंद्रगुप्त प्रथम को माना जाता है। चंद्रगुप्त प्रथम, इनका काल माना जाता है 319 ईस्वी से 350 ईस्वी। हालांकि कुछ पुस्तकों में आपको ये 335 ईस्वी तक भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोनों ही प्रकार के साक्ष्य देखने को मिलते हैं। उसके बाद में इस काल के सबसे प्रतापी शासक हुए समुद्रगुप्त, जिन्हें भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। इनका काल है 350 ईस्वी से 375 ईस्वी का। इसके बाद में आते हैं चौथे नंबर पर रामगुप्त। हालांकि इनका काल आप कुछ दिनों महीनों का मान सकते हैं, क्योंकि ये कोई योग्य शासक नहीं थे और बाद में इनके भाई ने इनकी हत्या कर दी थी। क्यों की थी उसका कारण भी हम जब हम देवी चंद्रगुप्त नाटक के बारे में पढ़ेंगे तो हम बताऊंगा मैं आपको। उसके बाद में पांचवें नंबर पर आते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय। फिर उसके बाद में आते हैं कुमारगुप्त प्रथम। उसके बाद में आते हैं स्कंदगुप्त।
इसके बाद में भी इनके काफ़ी सारे शासक हैं, उनके बारे में यदि आप इतिहास विषय की ही तैयारी कर रहे हो तो आपको पढ़ना चाहिए, लेकिन चूंकि आरपीएससी द्वारा आयोजित होने वाले फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम के फर्स्ट पेपर में इनका राजनीतिक इतिहास नहीं है तो हमें इनके बारे में कुछ विशेष जानने की आवश्यकता नहीं है। तो स्कंदगुप्त तक आपको शासकों के नाम है तो ठीक है, उसके बाद में आप चाहे पुरुगुप्त, कुमारगुप्त द्वितीय के बारे में, बुद्धगुप्त के बारे में आप न जाने तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर उसके बाद में वो तीन शाखाओं में बढ़ जाती है, फिर मगध शाखा में कुमारगुप्त तृतीय हुए और फिर उसके अंतिम शासक विष्णुगुप्त हुए। चूंकि मैंने आपको बताया पहले ही वीडियो में हम राजनीतिक इतिहास को नहीं पढ़ने वाले हैं, तो आप यही याद रखिए कि इनके जो अंतिम शासक हैं वो हैं विष्णुगुप्त। विष्णुगुप्त ये हैं इनके अंतिम शासक और 550 ईस्वी में इनका शासन समाप्त हो जाता है। तो गुप्त काल की हम मोटा मोटी बात करें तो ये काल हमारा आ जाता है 275 ईस्वी से 550 ईस्वी, ठीक है। तो इसी काल के दौरान की हमें साहित्यिक रचनाओं के बारे में पढ़ना है। तो ये तो गुप्त काल के कुछ शासकों के बारे में मैंने आपको बताया। बाकी हम जब हम पीजीटी लेवल के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर के सेकंड पेपर के लिए पढ़ेंगे तो इसके बारे में विस्तार से पढ़ लेंगे। अभी मैं जो जीके का फर्स्ट पेपर है उसके लिहाज से पढ़ा रहा हूँ। तो भारतीय इतिहास का ये जो काल है, जिसको मैंने आपको शुरू में ही बताया कि ये भारतीय इतिहास का स्वर्णिम काल कहा जाता है, और इसकी विशेषताएं जानने से पहले कुछ और बातें हम चर्चा कर लेते हैं। तो भारतीय इतिहास का स्वर्णिम काल कहा जाता है, तो बहुत से विद्वानों ने कहा है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि सबसे पहले भारतीय इतिहास का स्वर्णिम काल है, भारत का स्वर्ण युग है, वो के एम मुंशी ने कहा है। तो सबसे पहले हम नाम लिखते हैं के एम मुंशी का। के एम मुंशी, इन्होंने इसे भारत का स्वर्ण युग, इस काल को भारत का स्वर्ण युग कहा है सर्वप्रथम। तो ये बात हम यहां पर देख लेते हैं। फिर उसके बाद में नाम आता है जर्मन विद्वान मैक्स मूलर का। मैक्स मूलर ने इस काल के बारे में कहा है पुनर्जागरण का काल, पुनर्जागरण का काल। फिर उसके बाद में जैसे यदि इस काल के बारे में जैसे गुप्त वाकाटक युग कुछ विद्वानों ने कहा है, हालांकि साहित्य के संबंध में यदि हम चर्चा कर रहे हैं तो उनकी जरूरत नहीं है, फिर भी आप लिखना चाहें कि इसको गुप्त वाकाटक, जैसे गुप्त वंश है वैसे ही वाकाटक वंश था जिसमें चंद्रगुप्त द्वितीय की जो बेटी थी प्रभावती, उसका विवाह भी हुआ था। गुप्त वाकाटक युग ये कहा है, किन किन विद्वानों ने कहा है? एक तो रमेश चंद्र मजूमदार ने, और उसके अलावा ए एस अल्तेकर ने इस काल को कहा है गुप्त वाकाटक युग। इन दोनों वंशों को साथ लेकर इस युग का इन्होंने नाम रखा है गुप्त वाकाटक युग। वाकाटक हम वंश के बारे में यहाँ नहीं पढ़ने वाले हैं, लेकिन गुप्त वंश के शासक थे चंद्रगुप्त सेकंड। चंद्रगुप्त सेकंड, इनकी एक बेटी थी प्रभावती गुप्त। प्रभावती गुप्त का वाकाटक वंश में विवाह हुआ था रुद्रसेन द्वितीय के साथ में। रुद्रसेन द्वितीय के साथ में इनकी मृत्यु हो गई थी। उसके बाद में प्रभावती गुप्त ने शासन संभाला था और इनके दो बेटे थे, उनमें से प्रवरसेन द्वितीय जो है उनका नाम हमें देखने को मिलता है क्योंकि वो बाद में शासक बने थे, प्रवरसेन द्वितीय के बारे में। तो चूंकि मैं बात कर रहा हूँ, हालांकि बीच बीच में मैं फिसल जाता हूँ राजनीतिक इतिहास की ओर, लेकिन आपको इनका राजनीतिक इतिहास कम से कम फर्स्ट ग्रेड के फर्स्ट पेपर के लिए नहीं पढ़ना है। तो ये कुछ बातें हो गई। इसके बाद में इस काल के बारे में जैसे हम विशेषताओं की बात करेंगे तो इस काल की चाहे चाहे साहित्यिक रचनाएं हों, चाहे इस काल के सिक्के हों, चाहे इस काल के अभिलेख हों, उनमें आपको संस्कृत भाषा का प्रयोग देखने को मिलेगा। इसके अलावा इस काल के दौरान क्या क्या और महत्वपूर्ण हुआ है, जैसे साहित्य के क्षेत्र में बात करें हम तो महाभारत, जो दो महाकाव्य हैं ये महाभारत और रामायण। इसके अलावा मैं बात करूं पुराणों की, का इनका अंतिम रूप से संकलन इसी काल में हुआ है। अंतिम रूप से संकलन इस काल के दौरान हुआ है, गुप्त काल के दौरान। ठीक है, वैसे तो रामायण और महाभारत का आप देखेंगे, जैसे मैंने आप, आप इतिहास जब पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि कौन सा इनके जो खंड हैं वो बाद में लिखे गए हैं, कौन से पहले लिखे गए हैं। तो लगभग 500 ईस्वी से ईस्वी पूर्व से 500 ईस्वी हजार वर्षों के समय के दौरान इनकी पूरी तरह से रचना हुई है। तो महाभारत, रामायण और पुराणों की अंतिम रूप से जो रचना है, इनकी रचनाओं का माना जाता है कि 800 से 1000 वर्षों के दौरान इसमें बदलाव होते रहे हैं। और पुराणों का भी अंतिम रूप से, पुराणों की कुछ चर्चा हम करेंगे क्योंकि ये साहित्य के पार्ट में ही आएंगे, तो इनका संकलन भी अंतिम रूप से गुप्त काल के दौरान ही हुआ है। इसके अलावा आप विज्ञान वगैरह के क्षेत्र में देखें तो जैसे शून्य की खोज है या दशमलव प्रणाली का, दशमलव प्रणाली की जानकारी है, इसका प्रसार है, इन सब का जानकारी भी हमें गुप्त काल के दौरान इनका विकास हुआ है। तो ये कुछ गुप्त काल की शुरुआत करने से पहले, साहित्य की शुरुआत करने से पहले मैं आपको कुछ लिखी है। अब हम सीधे बढ़ते हैं साहित्य की ओर, और साहित्य की ओर जब हम बढ़ेंगे तो इसमें गुप्तकालीन साहित्य की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं। तो एक तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि गुप्तकालीन साहित्य की पहली विशेषता की यह है कि इस काल की जो रचनाएं हैं वो संस्कृत भाषा में लिखी गई हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात आपको ध्यान में रखनी है कि ये जो संस्कृत भाषा में रचनाएं लिखी गई हैं तो इनमें जो नाटक हैं इनके, उनके जो पात्र हैं, उन पात्रों में जो उच्च वर्ग के पुरुष हैं, उच्च वर्ग के पुरुष हैं, वो तो उन नाटकों में उनकी भाषा दिखाई गई है संस्कृत बोलते हुए, जबकि निम्न वर्ग के जो पुरुष हैं, निम्न वर्ग के पुरुष और महिलाएं, तो ये पात्र जो होंगे वो बोलते हैं इसमें प्राकृत भाषा नाटकों के अंदर। तो ये बात आप ध्यान में रखेंगे इसके अंदर साहित्य के क्षेत्र में। तो और इस काल के जो नाटक हैं उसके बारे में आपने कई बार पहले भी पढ़ा होगा कि इस काल के जो नाटक हैं वो प्रेम प्रधान, इस काल के नाटक हैं प्रेम प्रधान व सुखांत, सुखी अंत वाले सुखांत नाटक इस काल के नाटकों की ये विशेषता है। इसके अलावा इस काल की विशेषताओं की बात करें तो जैसे यदि इसके हम साहित्यकारों के बारे में पढ़ेंगे तो सिर्फ जिन्होंने रचनाएं की हैं उनके बारे में नहीं, कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने प्रशस्तियां लिखी हैं। जैसे समुद्रगुप्त की प्रशस्ति लिखने वाले हैं हरिषेण। इसके अलावा एक प्रशस्ति लिखने वाले जिनका हम चर्चा करेंगे यहाँ पर वीरसेन के बारे में, एक हम बात करेंगे वत्स भट्टी के बारे में, ठीक है। तो इन प्रशस्तिकारों के बारे में भी हम चर्चा करेंगे जब हम साहित्यकारों की बात कर रहे हैं तो। और एक जिन्होंने अलग अलग रचनाएं लिखी हैं, जिसमें आप कालिदास का नाम लिख सकते हैं, जिसमें आप भारवी का नाम लिख सकते हैं, जिसमें आप भास का नाम लिख सकते हैं। हालांकि भारवी के काल के बारे में कहा जा सकता है कि वो उस काल के समाप्ति के बाद के है, तो ये भी आप मान सकते हैं। लेकिन और भी बहुत सारे हैं, जैसे विष्णु शर्मा की पंचतंत्र के बारे में है, विशाख दत्त है, मातृगुप्त की भी हम यहाँ चर्चा करेंगे, भर्तृमेठ की भी करेंगे। तो उन सब के बारे में जैसे हम विस्तार से पढ़ेंगे तो उसके बारे में हम चर्चा करते जाएंगे। तो दो प्रकार के साहित्यकार हो गए, एक तो जो साहित्य के लेखन में जिन्होंने रचनाएं लिखी हैं अलग अलग, और एक जिन्होंने प्रशस्तियाँ लिखी हैं। तो वैसे हम जब रचनाओं की बात करेंगे तो कर लेंगे। यहाँ ये जो हरिषेण, वीरसेन और वत्स भट्टी हैं, इनकी प्रशस्तियों की मैं पहले चर्चा कर लेता हूं, तो हमारा टॉपिक है वो थोड़ा सा आगे बढ़ पाएगा फिर, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं हरिषेण वाले की। तो सबसे पहले ये है प्रयाग प्रशस्ति। प्रयाग प्रशस्ति, प्रयाग से आपको नाम से समझ में आ गया होगा प्रयागराज। तो यहां पर ये है समुद्रगुप्त की प्रशस्ति और ये लिखी है हरिषेण ने, ठीक है। इसको ये किसके द्वारा रचित है? हरिषेण के द्वारा। हरिषेण कौन है इसके बारे में आप तीन नाम देखने को मिलते हैं। एक तो ये समुद्रगुप्त के संधि विग्रहक हैं, ये क्या है अभी हम बताएंगे, हालांकि ये कोई ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है आपके लिए। फिर उसके बाद में ये कुमारमात्य भी आते हैं, कुमारामात्य हैं ये। कुमारामात्य अधिकारियों का एक वर्ग मान सकते हैं उस समय का, शीर्ष अधिकारियों का। और इसके अलावा ये है महादंड नायक, महादंड नायक भी थे ये, जिन्होंने ये प्रशस्ति लिखी हरिषेण ने। संस्कृत में तो है ही, ये तो बताने की आवश्यकता नहीं है। संधि विग्रह का आप एक तरीके से मान सकते हैं जो फॉरेन मिनिस्टर है, युद्ध और शांति का मंत्री है, जो संधियों के बारे में चर्चा करता है, युद्ध युद्ध विराम के बारे में चर्चा करता है, फैसले लेने का, तो वो संधि विग्रहक हो गया। महादंड नायक एक तरीके से आप कह सकते हैं चीफ जस्टिस, जो मुख्य न्यायाधीश है उसका ये काम है। इसके अलावा कुमारामात्य की बात करें तो ये है शीर्ष अधिकारियों का एक समूह होता था, तो ये भी एक तरीके के शीर्ष अधिकारी थे जिनको कुमारामात्य कहा जाता था। इसके बाद इसमें और ध्यान में रखने वाली बात है इसकी शैली। ये जो प्रशस्ति है इसकी संस्कृत भाषा तो होएगी, चंपू शैली में है ये। चंपू शैली का मतलब गद्य और पद्य मिश्रित है, ये गद्य पद्य मिश्रित शैली में है। तैंतीस पंक्तियों की ये प्रशस्ति है। पंक्तियां कितनी है इसमें? तैंतीस। ये होएगी भाषा इसकी संस्कृत हो ही जाएगी, ये चंपू है, ध्यान में रख लेना आप। और इसके अलावा इसमें इसके जो उत्कीर्ण करने वाले हैं, उत्कीर्णनकर्ता जो इसमें खुदाई की है जिसकी अक्षरों ने, वो है तिलक भट्ट। तिलक भट्ट। अब देखिए प्रयाग प्रशस्ति आप पूरी पढ़ने लग जाएंगी तो इसमें बहुत सारी राजनीतिक बातें भी आपको देखने को मिलेंगी कि दक्षिण भारत में जब उसके जो विजय अभियान है समुद्रगुप्त के, जिसमें वो बारह शासकों को परास्त करता है, फिर आर्यावर्त के नौ शासकों को परास्त करता है, तो ऐसी बहुत सारी बातें दी गई हैं, तो उन सब बातों के बारे में तो हम यहाँ पर नहीं पढ़ सकते हैं। कुछ सामान्य सी बातें यदि आप देखना चाहें कि जैसे समुद्रगुप्त की बात कर रहे हैं तो उनकी उपाधियों का जिक्र इसके अंदर आता है, तो उनकी उपाधियों के बारे में आप इसके अंदर पढ़ सकते हैं। और ये जो आ, इस अभिलेख की आप हिस्ट्री भी पढ़ेंगे, ये जो प्रयाग प्रशस्ति जिसके ऊपर लिखी गई है, आ, ये इलाहाबाद के किले में बाद में रखवाया गया था। कहाँ, थोड़ा सा यहाँ पर हटा देता हूँ। ये देखिए, इस अभिलेख के बारे में थोड़ी सी जानकारी मैं दे देता हूँ। मौर्य वंश के शासक थे अशोक। अशोक का वृहत स्तंभ लेख है अलग अलग स्थानों से, दिल्ली टोपरा, दिल्ली मेरठ, फिर वो तीन वो बिहार में मिलते हैं। तो इन्हीं में से एक है यहाँ पर इलाहाबाद कौशाम्बी, इलाहाबाद कौशाम्बी अभिलेख उसको बोलते हैं हम। इलाहाबाद को आप प्रयागराज भी लिख सकते हैं आप, इलाहाबाद कौशाम्बी। ये मूल रूप से अशोक ने कौशाम्बी में लगवाया था, एक बड़ा सा स्तंभ है और उसके ऊपर अशोक का जो छह स्तंभ लेख हैं वो लिखे हुए हैं। इसके अलावा एक रानी का अभिलेख कहा जाता है, वो भी उसके ऊपर है, जो अशोक ने रानी कारुवाकी के संबंध में लिखा है कि जो वो जो भी वो दान देती हैं वो दान जो है वो उनके नाम से ही अंकित किया जाना चाहिए। इसके अलावा अशोक का एक स्किज्म एडिक्ट जिसको कहते हैं हम, जो संघ में मतभेद थे, फूट थी, उसको रोकने से संबंधित एक अभिलेख है। फिर उसके बाद के काल में आप देखोगे तो जहांगीर के काल का भी एक लेख उसमें मिल जाता है, बीरबल के काल का भी माघ मेला अभिलेख जिसको कहते हैं, वो बहुत सारी बात मिल जाती है। लेकिन वो सब राजनीतिक बातें हैं, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, हम साहित्य की चर्चा कर रहे हैं, तो वह मैं यहाँ पर आपको नहीं लिखवा रहा हूँ। तो अशोक का अभिलेख था, उसी के ऊपर ये प्रयाग प्रशस्ति उत्कीर्ण की गई है। बाद में अकबर के काल में और ये इलाहाबाद के किले में ले जाया गया था और इलाहाबाद में है फिर ये, ठीक है। तो ये इसका थोड़ा सा इतिहास के बारे में हो गया। इसमें जो उपाधियां लिखी गई हैं समुद्रगुप्त की, वो आप बाकी तो देखिए इसमें बहुत सारी बातें हैं जो हम यहाँ पर नहीं चर्चा करेंगे। अशोक की जिन सॉरी समुद्रगुप्त की जिन उपाधियों के बारे में यहाँ पर लिखा गया है, एक तो जैसा कि आपको सामान्य रूप से पता है कि समुद्रगुप्त को कविराज कहा जाता है, उनके सिक्के भी मिले हैं जिन पर वो वीणा बजाते हुए दिखाई देते हैं। इसके अलावा क्योंकि उनकी माता लिच्छवी वंश की थी, उनको लिच्छवी दोहित्र भी कहा जाता है, उस उपाधि का भी यहाँ पर जिक्र है। और इसके अलावा एक जो धर्म प्राचीर बंद नामक उपाधि है उसका भी विवरण इस प्रयाग प्रशस्ति में देखने को मिलता है। तो एक तो उनकी कौन सी उपाधि लिखी गई है इस पर, धर्म प्राचीर बंद, धर्म प्राचीर बंद। दूसरी कविराज, ये समुद्रगुप्त की उपाधि इसके अंदर लिखी गई है। और तीसरी लिच्छवी दोहित्र, यानी लिच्छवियों का दोहिता। तो ये उपाधियां हमें समुद्रगुप्त की इस प्रशस्ति पर देखने को मिलती हैं। बाकी जो इसका और राजनीतिक इतिहास वगैरह इसके ऊपर क्या लिखा गया है क्या नहीं लिखा गया है उसके बारे में हम इसमें चर्चा नहीं करेंगे। भाषा संस्कृत है, शैली इसकी चंपू है, लिपि आप लिखना चाहें तो लिपि ब्राह्मी है। भाषा संस्कृत है इस प्रशस्ति की, लिपि ब्राह्मी है और शैली इसकी चंपू है। ये बातें आप थोड़ी सी ठीक है इसमें नोट करने लायक, ये आप नोट कर लेना, ठीक है। अब इसके बाद में जैसे कि मैंने आपको बताया कि वत्स भट्टी के बारे में, एक मैंने आपको बताया वीरसेन के बारे में, तो थोड़ा थोड़ा उनका जिक्र भी हम यहाँ पर कर लेते हैं। जैसे मैं खाली पेज ले लेता हूँ। एक उदयगिरी गुहालेख, दो गुहालेख हैं उदयगिरी में। जो पहला उदयगिरी गुहालेख है चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको आप विक्रमादित्य भी कहते हैं, ये उदयगिरी गुहालेख है। इसमें जो अभिलेख लिखा गया है एक प्रकार की प्रशस्ति है, ये वीरसेन, और वीरसेन के ऐसी प्रकार से लिखा जाता है वीरसेन शाह, तो वीरसेन है उनके द्वारा इसके बारे में लिखा गया है। तो ये एक सामान्य जान सकते हैं। ये चंद्रगुप्त द्वितीय का संधि विग्रहक था, जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो हरिसेन है वो समुद्रगुप्त के संधि विग्रहक थे, उसी प्रकार से। इसके अलावा एक आप देखना चाहें तो जैसे मैंने वत्स भट्टी का बताया था आपको, ये दूसरा हो गया। तीसरा आप देखना चाहें तो वत्स भट्टी, वत्स भट्टी इनकी, इनके द्वारा है मंदसौर प्रशस्ति। कौन सी प्रशस्ति? मंदसौर प्रशस्ति। मंदसौर है मध्य प्रदेश में, कहाँ पर है? एमपी में। मंदसौर प्रशस्ति किसने द्वारा लिखी गई है? ये वत्स भट्टी के द्वारा। किसके काल की है? कुमारगुप्त प्रथम के काल की। कुमारगुप्त प्रथम का विवरण है इसके अंदर। तो कुमारगुप्त प्रथम के काल की है मंदसौर प्रशस्ति। इसमें बहुत सारी बातें हैं इस प्रशस्ति के बारे में। दो श्रेणियों का भी जिक्र आता है, जिसमें एक तंतुवाय श्रेणी है और एक दूसरी श्रेणी है जो कि रेशम से संबंधित काम करती है, जिन्होंने सूर्य मंदिर बनवाया था। तो इस प्रकार की बहुत सारी बातें हैं, लेकिन आपको इतना ज़्यादा मेरे हिसाब से इसमें ध्यान में रखने की आवश्यकता नहीं है। वैसे आप लिखना चाहिए, जैसे इसका मंदसौर का प्राचीन नाम है दशपुर, ट्वेल्थ की किताब में भी दिया हुआ है, प्राचीन नाम है ये मंदसौर का और यहाँ पर एक सूर्य मंदिर बनवाया गया था। इस प्रशस्ति में विवरण दिया गया है, सूर्य मंदिर बनवाया गया था। एक श्रेणी थी, जैसे पहले जो विभिन्न प्रकार के जो भी कोई मूर्ति बनाने वाला हो, चाहे कोई कपड़े का काम करने वाला हो, चाहे किसी भी प्रकार के कारीगर हो, वो इंडिविजुअली यानी अलग से काम नहीं करते थे, श्रेणियों के रूप में काम करते थे, उनकी श्रेणियां होती थी। तो ऐसी एक श्रेणी के द्वारा, पट्टवाय श्रेणी है जो रेशम से संबंधित काम करती थी, पट्टवाय श्रेणी के द्वारा यहाँ पर सूर्य मंदिर के निर्माण का उल्लेख है। ठीक है, वो इस प्रशस्ति में दिया गया है। और भी इसमें काफ़ी सारी बातें हैं, उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि हम साहित्य की बात कर रहे हैं। फिर ये तो अभिलेखों की बात होगी, हालांकि बहुत सारे अभिलेख हैं, जब राजनीतिक इतिहास पढ़ेंगे तो आपको इसके बहुत सारे अभिलेख पढ़ने पड़ते हैं, लेकिन फिर भी एक सामान्य छोटी मोटी बातें बता देता हूं मैं अभिलेखों की। जैसे मेहरौली का अभिलेख है, दिल्ली में जो कुतुब मीनार है उस परिसर में आपने देखा होगा, जिसके बारे में कहा जाता है लोहे का है ये मेहरौली लोहा अभिलेख, जिस पर कहा जाता है अभी तक जंग नहीं लगा है। इस पर लिखा हुआ है कि ये चंद्र नामक शासक ने लगवाया था यहाँ पर, और चंद्र से इसका अनुमान लगाया जाता है कि ये चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा यहाँ पर लगवाया गया है। इसके अलावा जैसे आप स्कंदगुप्त के भीतरी अभिलेख की बात करेंगे तो वो आप थोड़ा सा इसमें देख सकते हैं, भीतरी और एक जूनागढ़ के बारे में भीतरी अभिलेख। हालांकि साहित्य में इसका इतना ज़्यादा उल्लेख करने की आवश्यकता नहीं है। ये स्कंदगुप्त का अभिलेख है और इसमें एक विष्णु मंदिर को भूमिदान में दिए जाने का उल्लेख मिलता है। विष्णु मंदिर को भूमिदान इसको दिए जाने का इसके अंदर उल्लेख मिलता है भीतरी अभिलेख के अंदर स्कंदगुप्त के द्वारा। और इसमें कुछ बहुत ज़्यादा बातें याद रखने की आवश्यकता नहीं है। भीतरी अभिलेख ये गाजीपुर यूपी में है, बस ये देख लेना, ज़्यादा इसमें कुछ आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है। बाकी स्कंदगुप्त की विजयों, जैसे समुद्रगुप्त की विजयों के बारे में उसमें लिखा गया है, तो इसमें स्कंदगुप्त की विजयों के बारे में लिखा है। उसने हूणों को परास्त किया, पुष्यमित्र जातियों को परास्त, पुष्यमित्र शुंग मत समझ लेना आप, जैसे कई उसको पुष्यमित्र शुंग समझ लेते हैं, हूण, क्योंकि वो तो बहुत पहले का हो गया। हूण और पुष्यमित्रों को परास्त करने का विवरण इसके अंदर दिया जाता है। तो ये राजनीतिक बातें हो गई, ये आपको कोई याद रखने की इसके अंदर आवश्यकता नहीं है। तो ये भीतरी अभिलेख हो गया, भीतरी हो गया, उदयगिरी हो गया। अच्छा, तीनों प्रशस्तियां तो आएगी, तो अब इसके बाद में कोई ज़्यादा आवश्यकता आपको नहीं है। जूनागढ़ के बारे में थोड़ा सा आप देखना चाहो तो भले ही देख लो, क्योंकि जूनागढ़ बहुत इंपॉर्टेंट है। हालांकि ये साहित्य की दृष्टि से आप देखोगे तो ऐसी कोई यहाँ पर कोई बात है नहीं। पहले तो रुद्रदामन जो शक शासक है उनका अभिलेख इस पर मिलता है, उसके बाद में स्कंदगुप्त का यहाँ पर अभिलेख मिलता है। तो ये जो अभिलेख है स्कंदगुप्त का द्वारा लिखवाया गया, इस इसकी शुरुआत होती है विष्णु की स्तुति से। ये जो अभिलेख लिखा गया है और इसमें जो सुदर्शन झील है उसके बारे में भी हमें जानकारी देखने को मिलती है कि स्कंदगुप्त के समय चक्रपालित ने इसका सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया था। यहाँ का एक गवर्नर था, आ, क्या नाम था उसका, पर्णदत्त, और पर्णदत्त का बेटा था चक्रपालित, उसने इस सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया था। पहाड़ के बीच में एक बांध बनाकर झील बनाई गई थी, उसके तटबंध वगैरह टूट गए थे, तो चक्रपालित ने, पर्णदत्त गवर्नर था यहाँ का, तो चक्रपालित ने करवाया था। तो ये सब राजनीतिक बातें हैं, लेकिन चूंकि इसका थोड़ा थोड़ा जिक्र कर रहे हैं तो ज़बरदस्ती मेरे आ रहा है दिमाग में, तो मैं बोले जा रहा हूँ, लेकिन आपको इसमें ज़्यादा कुछ लिखने की आवश्यकता नहीं है। और चूँकि आपके साहित्य के साथ साथ आगे इसमें मूर्तिकला और स्थापत्य कला इन सब चीज़ों के बारे में है, तो यहाँ पर एक चक्रपालित ने एक मंदिर बनवाया था, उसका आप ज़रूर नाम लिख लेना। विष्णु का मंदिर बनवाया था एक यहाँ पर, विष्णु का मंदिर, चक्रभृत बोलते हैं, चक्रीभृत इसी प्रकार से है शायद, चक्रीभृत विष्णु का मंदिर यहाँ पर बनवाया था। ये भी इस जानकारी से, अभिलेख से मिलती है। अब बता ही दिया तो एक भानुगुप्त वाला और लिख लो फिर। भानुगुप्त का जो एरण अभिलेख है, भानुगुप्त का एरण अभिलेख, इसमें सती प्रथा का सबसे पहले अभिलेखीय साक्ष्य मिलता है। सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य, प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य, ये मैं इसी प्रकार से लिख रहा हूं, समझ जाओगे मैं बोल रहा हूं तो मेरे हिसाब से। तो सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य इससे मिलता है। अब ये काफी बातें हो गई, हम इसके बारे में ज्यादा नहीं करेंगे। अब हम सीधा साहित्यकारों के बारे में आ जाते हैं। गुप्तकालीन जो रचनाएं हैं, अब गुप्तकालीन रचनाओं की आप बात करोगे तो गुप्तकालीन रचनाओं में सबसे पहले जो सबसे महत्वपूर्ण है और एक अकेले ही काफी है ये मान लीजिए आप, वो है सबसे पहले हम बात करेंगे कालिदास की। कालिदास, कालिदास किसके दरबार में थे ये तो सभी विद्यार्थी जानते ही हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। अब चंद्रगुप्त द्वितीय के नौ रत्न, नवरत्न जिसको आप बोल सकते हैं, नौ रत्नों में से एक तो हो गए कालिदास, ठीक है, एक हो गए अमर सिंह, इसकी भी रचनाओं अमरकोश के बारे में हम पढ़ेंगे। फिर इसके अलावा एक हो गए वररुचि, ठीक है। इसके अलावा पहले मैं सोच रहा हूं कि मैं सिर्फ उन्हीं के नाम लिख दूं जो कि साहित्यकार हैं, और उसके बाद में जैसे कि वेताल भट्ट हो गए या वराहमिहिर हो गए या जो धन्वंतरी वैद्य हो गए उनके बारे में लिख दूं। तो इसीलिए मैं कोशिश कर रहा हूं कि पहले इन इनके लिख दूं। फिर उसके बाद में शंकु या शंकुक नाम आता है। इनकी किताब का भी मैंने आगे जिक्र किया है, उसके बारे में भी आप देख लेंगे। कालिदास, अमर सिंह, वररुचि, शंकु और चलो मेरे को एक नाम याद नहीं आ रहा, मैं अभी याद आ जाएगा। फिर उसके बाद में वराह मिहिर, ये खगोलविद हो गए, इनकी आगे हम चर्चा करेंगे। वेताल भट्ट हो गए, वेताल भट्ट, अब वो याद आ गया मेरे को, घटकर्पर, करपर या खरपर नाम है, आगे मैं बताऊंगा इसके बारे में। वेताल भट्ट हो गए। धन्वंतरी आयुर्वेदाचार्य हो गए, धन्वंतरी आयुर्वेदाचार्य हो गए। और इसके अलावा एक हो गए क्षपणक। चार चार आठ एक नौ हो गए। देखिए ये साहित्यकार हैं, ये भी साहित्यकार हैं, ये भी साहित्यकार हैं, घटकर पर भी साहित्यकार हैं। इनके नाम के बारे में भी एक विशेष उल्लेख देखने को मिलता है कि ये जो यमक और अनुप्रास हैं उनके काफ़ी बड़े विद्वान माने जाते थे और उन्होंने चुनौती दी थी कि कोई मुझे इसमें परास्त कर देगा तो उसमें उनके घर में पूरी ज़िंदगी मतलब फूटे हुए घड़े से पानी भरूंगा। अब फूटे हुए घड़े का किस प्रकार से मतलब है कि वो क्योंकि उससे पानी भरा नहीं जाएगा तो हमेशा काम करते रहेंगे, ऐसा कुछ होगा, उसी से इनका नाम घटकर पर पड़ा होगा। और कहते हैं कि इनका मूल नाम फिर लुप्त हो गया होगा क्योंकि घटकर पर कोई मूल नाम हो ऐसी संभावना नहीं दिखती। फिर वराह मिहिर के बारे में हम पढ़ेंगे ही। वेताल भट्ट तंत्र मंत्र के माहिर थे, तंत्र मंत्र के। धन्वंतरी हैं वो आयुर्वेदाचार्य हो गए, वेदों में सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं ये। और उसके बाद में क्षपणक हैं, ये जैन मुनि थे, जैन साधु। हालांकि किसी किसी किताब में आपको इसके बारे में बौद्ध भी देखने को मिल जाता है, लेकिन जो नग्न जैन मूर्ति होती है उसके लिए क्षपणक शब्द का इस्तेमाल होता है, तो संभवतः ये एक जैन मुनि ही होंगे, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। तो यहाँ पर इनकी चर्चा कोई विशेष आवश्यकता नहीं थी, लेकिन इनमें से बहुतों की किताबों के बारे में आप इसमें क्योंकि साहित्य पढ़ रहे हैं तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो इसलिए चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में ये नौ रत्न थे, उन नौ रत्नों में थे एक कालिदास। अब हम कालिदास की चर्चा यहाँ पर कर लेते हैं विस्तार से। कालिदास की सात रचनाओं के बारे में आपने हमेशा सुना होगा। दो उसमें खंड काव्य हैं, दो महाकाव्य हैं और तीन नाटक हैं उनके बारे में। तो ये मेरे हिसाब से आपको जरूर इनकी जानकारी होगी और इन नाटकों के नाम भी विद्यार्थी जानते हैं, लेकिन हम थोड़ी थोड़ी इनकी डिटेल पढ़ लेते हैं। जैसे एक बार रीट में यही पूछ लिया गया था कि जो राज कर्मचारियों के साथ दुर्व्यवहार की बात है वो कालिदास के किस नाटक में की गई है। तो हल्का हल्का हमें दो दो लाइन का कालिदास के नाटकों के बारे में पता होना चाहिए ताकि हम इससे संबंधित कोई प्रश्न आ जाए तो हमारा गलत नहीं हो। एक कालिदास के जो रचनाएं हैं उसके बारे में चर्चा करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात ये याद रख लेना का कालिदास की जो रचनाएं हैं वो वैदर्भी शैली में लिखी गई हैं। कौन सी शैली में? वैदर्भी शैली में। बहुत इंपॉर्टेंट बात हो गई है, ठीक है ना, ये हमें याद रखना चाहिए। अब हम कालिदास की जो सात रचनाएं हैं उनको मैं यदि तीन भागों में बांट दूं तो जैसे सबसे पहले मैं बात करूं जिसको आप कह सकते हैं खंड काव्य, खंड काव्य। दूसरे नंबर पर हम इनके रख लेते हैं महाकाव्य, दो ये हैं, दो वो हैं। और फिर उसके बाद में तीसरे हम बात कर लेते हैं कालिदास के नाटकों के बारे में।
कालिदास के खंड काव्यों की यदि हम बात करेंगे तो सबसे पहला नाम आता है ऋतु संहार का। कालिदास की पहली रचना भी मानी जाती है ये ऋतु संहार। दूसरे नंबर पर इसमें हम, इसमें हमारे आता है मेघदूत। फिर उसके बाद में महाकाव्यों की यदि हम बात करें तो इसमें सबसे पहले आता है कुमार संभवम, या कुमार संभव लिख दो, वैसे संस्कृत में लिखोगे तो संभवम लिखना पड़ेगा, कुमार संभवम। और दूसरा हो जाएगा रघुवंश। इसी प्रकार से नाटकों की बात करें तो नाटकों में सबसे पहला हो गया आपका, जैसे सबसे महत्वपूर्ण तो इनका अभिज्ञान शाकुंतलम है, उसके अलावा विक्रमोर्वशीयम है और तीसरा इनका मालविकाग्निमित्रम है। मालविका और अग्निमित्र नाम से ही स्पष्ट हो गया, मालविकाग्निमित्रम, ठीक है। दूसरा हो गया इनका विक्रमोर्वशीयम और तीसरा हो गया अभिज्ञान शाकुंतलम, जो इनकी सर्वश्रेष्ठ रचना मानी जाती है, अभिज्ञान शाकुंतलम, ठीक है। अब इनकी हम थोड़ी थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। जैसे ऋतु संहार है तो इस ऋतु संहार के अंदर वैसे देखो इनके कालिदास के साथ ही मुख्य नाटक माने, सारी रचनाएं मानी जाती हैं। साथ ही कुछ विद्वान ऐसा कह देते हैं कि इनके कुछ और नाटक भी थे जो संभवतः लुप्त हो गए होंगे, और भी इनके बारे में बहुत सी चर्चाएं हैं कि एक जो खंड काव्य और महाकाव्य लिखने वाले हैं और नाटक लिखने वाले हैं, ये कोई एक ही व्यक्ति का काम नहीं हो सकता है। लेकिन सिर्फ एक नाटक के बारे में मैं यहाँ पर चर्चा करना चाहूँगा, जो कि क्षेमेंद्र ने बताया है, जो बृहत कथा मंजरी लिखा है जिन्होंने, क्षेमेंद्र ने, उन्होंने कहा है कि कोलेश्वर दोत्ते, कोलेश्वर दोत्ते नामक एक नाटक है, वो कालिदास के द्वारा लिखा गया था। हालांकि विद्वान इन पर कोई एकमत नहीं है। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनके बारे में कालिदास की बहुत सारी ऐसी रचनाएं हैं जिनके बारे में विद्वान एकमत नहीं है। जैसे कि जयशंकर प्रसाद के बारे में मैं यहीं पर बता देता हूं कि जयशंकर प्रसाद है जो हिंदी के कवि हैं, प्रसिद्ध जयशंकर प्रसाद, उनका एक नाटक था स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त किसका नाटक है? स्कंदगुप्त। ये जयशंकर प्रसाद का एक नाटक है। इस नाटक में वो लिखते हैं कि जो ये जो काव्य लिखने वाला कालिदास है और जो जिन्होंने नाटक लिखे हैं वो कालिदास, दोनों अलग-अलग व्यक्ति हैं। उनका कहना है कि ये जो रचनाएं लिखी हैं जैसे ऋतु संहार, मेघदूत, कुमार संभवम, रघुवंश, इस व्यक्ति का नाम था कालिदास। एक व्यक्ति था जिसका नाम था कालिदास, जो कि गुप्त काल से पहले हुआ होगा, ठीक है। और गुप्त काल के दौरान एक कश्मीर का शासक था, कश्मीर का शासक जिसका नाम था मातृगुप्त।
क्या नाम था? मातृगुप्त। और इस मातृगुप्त की उपाधि थी कालिदास। पहला जो कालिदास था उस कालिदास का नाम ही कालिदास था, और दूसरे जो है वो मातृगुप्त कश्मीर के शासक थे और उनकी उपाधि रखी गई कालिदास क्योंकि वो उन्हीं के दर्जे के साहित्यकार थे और जिन्होंने ये इस प्रकार के मालविका अग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम और अभिज्ञान शाकुंतलम जैसे नाटक लिखे हैं। तो जयशंकर प्रसाद ये कहते हैं, और भी कई विद्वान ऐसा मानते हैं, हालांकि इस पर कोई एक राय जैसी है ऐसी मैं बात नहीं कर रहा, सामान्य तौर पर हम यही पढ़ेंगे कि एक ही कालिदास है और इनकी ये सारी रचनाएं हैं। लेकिन यहाँ पर आ, ये सारा संदर्भ इसी का था तो मैंने इसमें साथ साथ बता दिया। अब आगे मातृगुप्त के बारे में कहा जाता है कि कोई एक और आ, किसी पर टीका वीका लिखी थी, उसके बारे में चर्चा आती है। तो ये अलग अलग बातें हैं, कालिदास के बारे में काफ़ी सारी विवादित बातें हमें देखने को मिलती हैं। अब मैं इनके नाटकों के बारे में एक एक करके यहाँ पर चर्चा कर लूँ तो थोड़ा सा ठीक रहेगा। जैसे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ऋतु संहार की। ऋतु संहार, तो जैसे नाटकों में आपके अंक दिखाई देंगे वैसे यहाँ पर हम बात करेंगे कुछ नाटकों के सर्गों के बारे में कि इस किसमें कितने सर्ग हैं। जैसे कि आप अध्याय की तरह मान सकते हैं कि सर्ग कितने हैं। तो जैसे इसमें छह सर्ग हैं और कालिदास की ये पहली रचना मानी जाती है और इसमें ऋतुओं का वर्णन है। छह सर्ग हैं इसके अंदर और प्रथम रचना मानी जाती है ये कालिदास की। इसके अलावा इसमें छह ऋतुओं के बारे में जानकारी है। अब ऋतुओं में तो देखिए कोई ग्रीष्म हो जाएगी, कोई शीत हो जाएगी, कोई शिशिर, हेमंत, वर्षा, इस प्रकार से हो जाएंगी। लेकिन खास बात यह है कि ये शुरुआत करते हैं ग्रीष्म से, ग्रीष्म से और लास्ट तक ये जाते हैं वसंत तक। ठीक है, यानी छह ऋतुओं का जो वर्णन करते हैं इन छह सर्गों में, वो पहली जो ऋतु है वो ग्रीष्म से लेकर चलते हैं और फिर वसंत तक इसके अंदर जाते हैं। दूसरी है मेघदूत, उसके बारे में आपने बहुत बार सुना भी होगा। और ये जो कालिदास हैं इन्होंने जैसे मैंने अभी शुरू में आपको बताया था एक शासक के बारे में, प्रवरसेन सेकंड, दूसरा मैं नाम लिख देता हूं यहां पर मेघदूत। तो ये प्रवरसेन है, ये इसके पिता तो थे रुद्रसेन द्वितीय, थोड़ी सी बात यहां पर बता ही देता हूं। और इसकी माता थी प्रभावती गुप्त, जो चंद्रगुप्त द्वितीय की बेटी थी। इनका बेटा था प्रवरसेन द्वितीय। इसके दरबार में इसके दरबार में इन्होंने मेघदूत की रचना की थी। किसकी रचना की थी? मेघदूत की रचना की थी। ठीक है, और ये मेघ से नाम आपको पता ही चल गया होगा कि इसमें बादल का जिक्र आता है। यक्ष और यक्षिणी है, उनकी विरह कहानी है, उनके प्रेम और उनके उससे एक साल के लिए उसको दूर कर दिया जाता है, तो उसके बारे में ये कहानी है। हेममाली नाम का एक यक्ष है और एक यक्षिणी है, उसके बारे में इनके इन दोनों की कहानी है वो इसके अंदर दी गई है कि वो एक बादल को संदेशवाहक बनाकर भेजता है कि किस प्रकार से, तो उसका विवरण किया गया है। दो भागों में बटा हुआ ये पूर्व मेघ उत्तर मेघ, ये सामान्य तौर पर सभी इस इस तरह की बातें मेरे हिसाब से जानते हैं। 120 श्लोक हैं इसमें, कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, और ये दो भागों में बटा हुआ है, पूर्व मेघ और उत्तर मेघ। और इसमें यक्ष और यक्षिणी दो हैं, उनकी कहानी है। और इनका नाम वगैरह तो क्या याद रखने की आवश्यकता होगी, जैसे विशालाक्षी है वो यक्षिणी है, और इसके अलावा हेममाली, हेममाली वो यक्ष है। कोई लिखना चाहे तो लिख सकता है, मेरे हिसाब से इतनी कोई ज़्यादा इसमें आवश्यकता है नहीं। फिर उसके बाद में हम महाकाव्यों की बात करें तो जैसे कुमार संभवम है, उसमें सत्रह सर्ग हैं। कितने सर्ग हैं? सत्रह। और वो शिव और पार्वती के जो बेटे हैं कार्तिकेय, उनके बारे में कहानी है ये, उसके जन्म की कहानी है। तो शिव और पार्वती की भी हो गई, तो दो मेघदूत हो गया। और तीन नंबर पर यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कुमार संभवम, शिव पार्वती के पुत्र कार्तिकेय के जन्म के संबंध में ये कहानी है और इसमें सत्रह सर्ग है, इसकी बात हो गई। फिर कुमार संभवम के बाद में हमने बात की थी रघुवंश की। किसकी बात की है? रघुवंश की। इसमें उन्नीस सर्ग हैं। चलो मैं जल्दी जल्दी अब लिखवा देता हूँ। इसमें उन्नीस सर्ग हैं और इसके अंदर रघुवंश के शासकों का विवरण दिया गया है। रघुवंश के शासकों का जो इक्ष्वाकु वंश आप बोल सकते हैं, उसके 40 शासकों का विवरण इसमें दिया गया है। और ऐसा माना जाता है कि इसमें जो संस्कृत के सभी जो विभिन्न प्रकार के रस होते हैं ना, जैसे श्रृंगार रस, वीर रस और इस प्रकार के रसों का, सभी रसों का इसमें आपको समाहित किया हुआ देखने को मिलता है। तो राजा दिलीप से लेकर के और रघुवंश के जो 40 इक्ष्वाकु राजा हैं उनका विवरण इसमें आपको देखने को मिलता है। 40 इक्ष्वाकु शासकों का, रघुवंश से ही आप समझ गए होंगे, शासकों का विवरण देखने को इसमें मिलता है। ठीक है, तो ये हो गए इसके, चर्चा कर रहे थे हम, चार काव्य हो गए। उसके बाद में नाटकों की बात करें तो पांचवी रचना, इसमें हम नाटकों की बात करते हैं तो लिखते हैं मालविकाग्निमित्रम। मालविकाग्नि मित्रम नाम से ही स्पष्ट है, मालविका और अग्निमित्र के बारे में इसमें विवरण दिया गया है और इसमें पांच अंक हैं इस नाटक में। पांच अंकों में मालविका और अग्निमित्र की प्रणय कथा का इसमें विवरण दिया गया है। ये पहला नाटक है। रचना में मैंने आपको बता ही दिया था पहली रचना कौन सी है। नाटकों की बात करें तो ये पहला नाटक है मालविका अग्निमित्र की, इसमें प्रणय कथा का विवरण दिया गया है। उसके बाद में हम बात करें विक्रमोर्वशीयम की, तो उसमें भी पांच अंक हैं। विक्रमोर्वशीयम, इसमें भी पांच अंक हैं। और जो ऋग्वेद के अंदर हमें संवाद देखने को मिलता है, राजा पुरूरवा, पुरूरवा और अप्सरा है एक उर्वशी, इनकी कहानी के बारे में देखने को मिलता है कि इसको सजा के तौर पर पृथ्वीलोक पर भेज दिया जाता है। राजा पुरूरवा को इससे प्यार हो जाता है, फिर ये वापस छोड़ के चली जाती है, फिर दोबारा इनको वापस मिला दिया जाता है। इस प्रकार की एक कहानी है विक्रमोर्वशीयम में। तो उर्वशी नाम की एक अप्सरा और जो राजा पुरूरवा हैं उनके प्रेम संबंधों की और उनके बारे में ये कहानी दी गई है। पांच अंकों का ये नाटक है, पांच अंकों का ही ये नाटक है और पांच अंकों का ही ये नाटक है। इसके बाद में इनका जो सबसे प्रमुख नाटक है अभिज्ञान शाकुंतलम, वो बचता है जो कि सात अंकों का है और ये कालिदास की सर्वश्रेष्ठ रचना मानी जाती है। इसमें दुष्यंत और शकुंतला की कहानी आपको पता ही है। और जैसे कि रीट में एक क्वेश्चन आया था कि इसमें गरीब कर्म गरीब मछुआरे के साथ राज कर्मचारियों के दुर्व्यवहार की बातें कही गई है। तो उसके बाद इसमें थोड़ी सी, क्योंकि इनका मुख्य नाटक है तो थोड़ी सी बात मैं लिखवा देता हूँ। अभिज्ञान शाकुंतलम, अभिज्ञान शाकुंतला, शकुंतला और दुष्यंत की कहानी है इसके अंदर, ठीक है। फिर इसके बाद में आ, इसमें अंक कितने हैं? सात अंक। इस नाटक के अंदर अंक कितने हैं? सात। इनके बारे में आप अलग अलग ये लिख लेना जिस प्रकार से मैं आ, बता रहा हूँ। और गरीब मछुआरे के साथ, ये तो यूं का यूं क्वेश्चन आया था आपके एनसीईआरटी में भी ऐसे दिया गया था, उसी से लिया गया था ये। गरीब मछुआरे के साथ राज कर्मचारियों के दुर्व्यवहार का विवरण मिलता है इसमें। दुर्व्यवहार, अब पता ही नहीं चला ठीक लिखा है कि नहीं, दुर्व्यवहार का वर्णन इसमें किया गया है। और ये और पॉइंट लिख लो इसमें अंदर, महाभारत के आदि पर्व से, महाभारत में जो सात पर्व हैं उसमें आदि पर्व से ये कथानक लिया गया है और जर्मन कवि गेटे के द्वारा इसकी प्रशंसा की गई है। जर्मन कवि गेटे के द्वारा इसकी प्रशंसा की गई है। ये कुछ बातें हैं वो इसके अंदर आप लिख सकते हैं। तो ये कालिदास चूंकि इसके महत्वपूर्ण है, हालांकि देखो कई बार तो जैसे पिछले एग्जाम में RPSC 1st grade में आया तो उसमें तो सीधी सीधी रचनाएं पूछ ली गई, चार रचनाएं दे दी, निम्न में से कौन सी कालिदास की नहीं है। इसके अलावा एक क्वेश्चन में दो और रचनाओं के बारे में पूछ रखा था कि किस कौन इसके रचनाकार है। तो इस प्रकार के सामान्य क्वेश्चन भी आए। लेकिन हम थोड़ी सी, जैसे कभी पॉलिटिकल साइंस एडवांस आ जाता है तो हो सकता है कभी इतिहास भी थोड़ा सा एडवांस आ जाए, बहुत ज़्यादा तो नहीं। जैसे राजनीतिक हम इतिहास मैंने जो बातें बताई आप डिलीट कर देना, मत ही लिखना उनको, राजनीतिक इतिहास की बातें, लेकिन साहित्यकारों से संबंधित बातें हैं वो आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो आपको भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस रहेगा इसके अंदर। फिर उसके बाद में इसके आगे की ओर हम साहित्यकारों की बात करें तो जैसे कि कुछ और रचनाकारों की हम बात कर लेते हैं। विशाख दत्त की हम बात कर लेते हैं। विशाख दत्त, इनके दो नाटक आप ध्यान में रखना, एक तो देवी चंद्रगुप्तम, देवी चंद्रगुप्तम इनका नाटक ध्यान में रखना, और दूसरा इनका जो नाटक है वो आप ध्यान में रखना मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस क्या दिया गया है इन नाटकों में अंदर, इसमें तो नाम से ही स्पष्ट है, देवी चंद्रगुप्तम। तो चंद्रगुप्त द्वितीय थे, इनके एक भाई थे रामगुप्त, मैंने आपको बताया था ये कि थोड़े ही दिनों के लिए शासक बने थे। तो रामगुप्त अयोग्य शासक था और इसकी पत्नी का नाम था ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी। और एक शकों का शासक था, शकराज कह दो आप, शक राजा है तो। तो शकराज ने जब रामगुप्त के जो शासनकाल में है आक्रमण की धमकी दी तो एक प्रकार से इन्होंने डर के मारे संधि कर ली और उसने अपनी जो पत्नी है ध्रुव स्वामिनी उसको सौंप दिया शकराज को। तो इससे चंद्रगुप्त द्वितीय है वो बहुत ज़्यादा आहत हुए और उन्होंने इस पर शकराज के पास गए और उसको उस पर ऊपर हमला किया, उसको मार दिया, ध्रुव स्वामिनी को छुड़वा के लाए। उसके बाद में इन्होंने अपने भाई रामगुप्त को भी मार दिया और ध्रुव स्वामिनी के साथ विवाह किया। तो उसका विवरण हमें देखने को मिलता है देवी चंद्रगुप्तम नाटक में, जो कि किसके द्वारा लिखा गया है, विशाख दत्त के द्वारा लिखा गया है। इसके बाद में इनका दूसरा नाटक है मुद्रा राक्षस। ये नायिका विहीन नाटक है, यानी इसमें नाटक में कोई महिला पात्र या नायिका नहीं है, नायिका विहीन नाटक है और चंद्रगुप्त मौर्य के शासन के शुरुआती वर्षों का इसमें विवरण है। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के शुरुआती कुछ वर्षों का इसके अंदर विवरण दिया गया है। तो ये विशाख दत्त के, अब जिनकी एक एक किताबें हैं, कई ऐसे भी बहुत सारे इस काल के दौरान साहित्यकार हुए हैं, तो उसकी हम यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि शूद्रक का नाटक है मृच्छकटिकम, उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं। तो लिख देता हूं मैं यहाँ पर मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम ये नाटक है शूद्रक का, शूद्रक के लिखा द्वारा लिखा गया नाटक है। और मृच्छकटिकम का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है मिट्टी का खिलौना, मिट्टी की गाड़ी, खिलौना गाड़ी भी आप बोल सकते हैं, मिट्टी की गाड़ी, ये मृच्छकटिकम का शाब्दिक अर्थ होता है। और इसके अंदर ये एक ऐसा नाटक है जैसे और सभी नाटकों में आप पात्र देखेंगे कि किसी में राजा पात्र है, किसी में राजकुमार पात्र है। ये पहला ऐसा नाटक था इस काल के दौरान में जिसमें एक आम आदमी को इसका नायक बनाया गया है, और वो एक ब्राह्मण व्यापारी था चारुदत्त, ब्राह्मण व्यापारी चारुदत्त इसका नायक है इस नाटक का। तथा इसकी जो नायिका है वो वसंत सेना नाम की एक गणिका है, वसंत सेना नामक गणिका। तो चारुदत्त नामक एक व्यापारी है और वसंत सेना नाम की एक गणिका है, इनकी कहानी है ये मृच्छकटिकम। संस्कृत भाषा में ही वैसे नाटक की रचना तो, लेकिन ये एक ऐसा नाटक है जिसमें आपको जो इसका मुख्य नायक है वो एक आम या मध्यम वर्गीय व्यक्ति आप कह सकते हैं, वो इसमें आपको देखने को मिल सकता है। इसमें मुख्य बात जो है वो न्याय व्यवस्था, न्याय व्यवस्था ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, और भ्रष्टाचार विवरण या वर्णन लिखा गया है इसमें। न्याय व्यवस्था और भ्रष्टाचार पर विशेष रूप से किस नाटक के अंदर लिखा गया है, ये प्रश्न बहुत बार कई एग्जाम्स में पूछा गया है। वो नाटक कौन सा है? मृच्छकटिकम। तो मृच्छकटिकम शूद्रक का नाटक है, इसका शाब्दिक अर्थ है मिट्टी की गाड़ी। एक ब्राह्मण व्यापारी चारुदत्त और वसंत सेना नाम की एक गणिका का ये नाटक है और इस नाटक में आपको भ्रष्टाचार और न्याय व्यवस्था का वर्णन देखने को मिलता है। संस्कृत भाषा का नाटक है, तो ये आप थोड़ा सा इसके अंदर ध्यान में रख लेना। फिर उसके बाद में हम बात कर लेते हैं पंचतंत्र की। विष्णु शर्मा, पंचतंत्र ये किसने लिखा है? विष्णु शर्मा ने। मतलब दुनिया में बहुत भाषाओं में इसका अनुवाद हुआ है और कहा जाता है कि बाइबल के बाद में सबसे ज़्यादा बिकने वाली कोई पुस्तक दुनिया में मानी गई है तो वो पंचतंत्र बात मानी गई है। दुनिया की अनेकों भाषाओं में इसका अनुवाद हुआ है और लाखों करोड़ों इसकी जो किताबें हैं वो छपी हैं और में। और इसके यदि आप ज़्यादा डिटेल में जाना चाहो पंचतंत्र के, तो जैसे पांच तंत्र हो गए, नाम से ही संबंध है, उन पांच तंत्रों में अलग अलग प्रकार की इसमें कहानियां दी गई हैं। जैसे कि इसके पांच भाग हैं, एक जैसे मतलब कहानियां जिस प्रकार की हैं उसके आधार पर इनके भेद बनाए गए हैं। जैसे एक मित्र भेद है कि जो आ, मित्रों में मनमुटाव की कहानियाँ हैं और मित्रों में अलगाव है, ऐसी कोई कहानियाँ हैं तो वो मित्र भेद वाले पोर्शन में डाल दी। मित्र लाभ की, आ, मित्रता के क्या लाभ है, मित्र प्राप्ति के आ, क्या मतलब हमको बेनिफिट मिल सकते हैं, उसके बारे में जो कहानियां हैं वो मित्र लाभ वाले सेक्शन में डाल दी। फिर इसमें एक संधि विग्रह का सेक्शन है, उसमें बताया गया है कि आ, मित्रों में फूट कैसे डाली जाए, इस प्रकार की जो कहानियां हैं वो संधि विग्रह में डाल दी। फिर इसके बाद में एक इसका है लब्ध प्रणाश कि जो हाथ में आई चीज़ है वो निकल जाए, इस प्रकार की कहानियां हैं, कुछ खो दे व्यक्ति। और एक इसके अलावा है जो अपरीक्षित कारक नाम का इसका पांचवा जो तंत्र है कि बिना परखे कोई काम नहीं करना चाहिए, मतलब बिना जांचे है वो किसी प्रकार का कोई फैसला नहीं लेना चाहिए। तो इस प्रकार के पांच भाग हैं। यदि उसके बारे में आप चाहते हैं तो मैं लिखवा देता हूं कि जैसे इसके आप पांच भागों का वर्णन करेंगे तो इसमें पहला तो भाग है, पांच भाग बना देता हूं मैं इसके, एक और बना देता हूं। एक है इसमें मित्र भेद, दूसरा है मित्र लाभ, तीसरा है संधि विग्रह, या इसको काकोलुकियम भी बोल देते हैं, इसको बोलते हैं काकोलुकियम, यानी इसमें कौवे और उल्लू की ज़्यादा कहानियां हैं, इसके लिए शायद इसका नाम ये रखा गया है काकोलुकियम। इसके बाद में इसमें है तीसरा हिस्सा है लब्ध प्रणाश, लब्ध प्रणाश या वैसे आप लिखेंगे लब्ध प्रणाशम भी लिखा हुआ आपको कहीं पर मिल सकता है, लब्ध प्रणाश। और इसके अलावा पांचवा इसका भाग है अपरीक्षित कारक। तो इसके पांच भाग हैं, हालांकि इतनी ज़्यादा कोई डिटेल की आवश्यकता तो नहीं है, फिर भी लिखना चाहो तो लिख दो, इनका सारा का अर्थ आपको कोई अब ज़्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद में महत्वपूर्ण रचनाओं की यदि हम बात करें तो जैसे महाकवि भास की स्वप्न वासवदत्ता, वो एक संस्कृत का उनका नाटक है, संस्कृत के तो सारे ही हैं इसमें लगभग, तो छह अंकों का वो नाटक है और उसमें उदयन और वासवदत्ता की जो कहानी है उसका विवरण लिखा जाता है और काफ़ी अच्छा नाटक माना जाता है, पहला संपूर्ण नाटक इसको कहा जाता है। तो वो भी आप लिख लीजिए यहाँ पर, स्वप्न वासवदत्ता, स्वप्न वासव दत्ता किसके बारे में है ये? उदयन और वासवदत्ता के बारे में, उदयन और वासवदत्ता की इसके अंदर कहानी है। पहला संपूर्ण नाटक ये माना जाता है, पहला संपूर्ण नाटक माना जाता है। स्वप्न वासवदत्ता किसका है? महाकवि भास का। ये आप थोड़ा सा लिख लेना। और छह अंकों का नाटक है, ये भी मैं इसमें लिख ही देता हूँ, छह अंकों का, ठीक है। ये स्वप्न वासवदत्ता हो गया। फिर उसके बाद में जैसे माघ की, भारवी की, इस प्रकार की रचनाएं, हालांकि इनके बारे में विवादित है कि इस काल के हैं या नहीं हैं। माघ तो थोड़े से बाद के काल के माने जाते हैं, लेकिन फिर भी माघ की आप रचना लिखना चाहो तो शिशुपाल वध लिख लेना। शिशुपाल वध किसकी रचना है ये? माघ की, ये आप लिख लेना। और और महत्वपूर्ण रचनाओं में बात करूं तो मैं किरातार्जुनियम, किरातार्जुनियम भारवी की है, हालांकि कालखंड के बारे में हम कह सकते हैं, लेकिन फिर भी इसी काल के लिखी जाती है। अठारह सर्ग हैं इसके अंदर, किरातार्जुनियम के अंदर। और ये कहानी किसकी है? किरात से आपको समझ में आ गया होगा, अभी आपने कभी सुना होगा। किरात वैसे देखिए जनजातियां थी हिमालय के क्षेत्र में, कश्मीर वाले इलाके में, वैसे नेपाल में भी इनका शासन हुआ करता था, इतनी डिटेल की आवश्यकता नहीं है। किरात वेशधारी शिव, किरात वेशधारी शिव और अर्जुन, के मध्य एक युद्ध सा होता है, उसकी विवरण दिया गया है कि ये तो आपने सभी पढ़ा होगा कि पांडवों को जब वो चले गए थे वन की तरफ, उनको राजपाट उनका छीन लिया गया था। उसके बाद में जो द्रौपदी है वो रोजाना युधिष्ठिर को कहा करती थी कि आपको युद्ध करके हमारा जो साम्राज्य है वो वापस प्राप्त करना चाहिए। भीम तो उसी स्वभाव वाले थे ही, वो भी रोजाना कहा करते थे कि हाँ द्रौपदी ठीक कर रही है, हमें युद्ध करके हमारा साम्राज्य वापस प्राप्त कर लेना चाहिए। तो महर्षि एक उनको कहते हैं कि पहले जो अर्जुन है उनको तपस्या करके भगवान शिव को प्रसन्न करना चाहिए और उनसे जो अमोघ अस्त्र है वो प्राप्त करना चाहिए ताकि हमें युद्ध में सहायता मिल सके। तो एक यक्ष के साथ में इनको हिमालय भेजा जाता है, वहाँ पर अर्जुन तपस्या करते हैं और एक बार वो जंगल में एक किरात वेशधारी शिव, यानी वो शिव थे लेकिन वेश उन्होंने बदल रखा था, तो शिव और अर्जुन के मध्य तकरार हो जाती है एक सुअर के बारे में कि इसको मैंने, जंगली सुअर को मैंने मार गिराया है, शिव कहते हैं मैंने मार गिराया है। तो उसमें तकरार होती है दोनों में, फिर बाण चलते हैं, युद्ध होता है। उसके बाद में प्रसन्न होकर शिव जी हैं वो इनको वो अमोघ अस्त्र प्रदान करते हैं और कौन को क्या नाम बोलते हैं उस अस्त्र का मुझे याद नहीं आ रहा। तो उसके बारे में एक कहानी है किरातार्जुनीयम, भारवी की है, अठारह इसमें सर्ग है, तो इसके बारे में आप आ सकते हैं। और इनकी जो रचनाएं हैं, देखिए कई सारी रचनाएं हैं और उन रचनाओं का मैं ये कहूँ कि मुझे सबका नाम याद है, उन सब लेखकों का याद है, तो ऐसे नहीं है आधे लिखूंगा आधे मैं भूल जाऊंगा। तो मैंने इसमें लास्ट में नोट कर रखे हैं, वहाँ से मैं आपको उसके बारे में बता दूंगा ताकि इसमें आपकी कोई गलतियाँ भी नहीं हो और आपकी सारी रचनाएं हैं वो भी उसके अंदर पूरी आ जाएँ। तो इसमें बहुत सारी रचनाओं के बारे में मैंने आगे लिखा है। ये देखिए, जैसे शिशुपाल वध माघ की है, मैंने आपको बता ही दी। काव्यादर्श और दशकुमार चरित ये दंडी या दंडिन की है। बृहत कथा मंजरी और दशावतार चरित ये तो आप नहीं भी लिखें तो ये तो इसका है ही नहीं, ये तो इस काल में मैंने यूं ही लिख दी। ये तो आगे दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी में आते हैं क्षेमेंद्र, तो, तो इनकी लिखने की यहाँ पर आवश्यकता नहीं है। किरातार्जुनीयम भारवी की है, अभी मैंने आपको बताया। नीतिसार कामंदक की है और कामंदक की नीतिसार उसके संबंध में कथन लिखना चाहो तो ऐसा एक कथन लिखा हुआ आता है कि जिस प्रकार सूर्य अपनी किरणों से और जल ग्रहण करता है पृथ्वी के ऊपर से, उसी प्रकार राजा अपनी प्रजा से धन इकट्ठा करता है। तो ऐसा एक कथन हमें कामंदक की नीतिसार में देखने को मिलता है। शंकु या शंकु जो मैंने आपको बताया था, उनके चंद्रगुप्त द्वितीय के जो नवरत्न थे उनकी पुस्तक है भुवनाभ्युदम भ्युदम। और पत्र कौमुदी ये वररुचि की किताब मानी जाती है। घटकर्पर काव्यम और नीतिसार, ये देखिए दोबारा नाम आ गया। एक तो नीतिसार किसकी है, कामंद की, और एक नीतिसार पुस्तक किसकी आती है, घटकर्पर की। या घटकर्पर का सही नाम वैसे ज्यादातर जो संस्कृत ग्रंथ हैं उनमें घटखर्पर लिखा हुआ मिलता है, खरपर कै नहीं ख, तो घटखर्पर की ये रचना है। एक तो घटखर्पर काव्यम और एक नीतिसार। कामसूत्र ये वात्सायन की है। विशुद्धिमग ये बुद्ध घोष की है। ये त्रिपिटकों पर एक टीका है, किस पर, त्रिपिटक जो है, सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, त्रिपिटकों पर एक टीका है। ये किसके द्वारा लिखी गई है, बुद्ध घोष के द्वारा। चंद्र व्याकरण इसको लिखा है चंद्रगोमिन ने। न्यायावतार ये सिद्ध सेन नाम के एक जैन दार्शनिक है।
उनके द्वारा लिखी गई है। रावणवध ये इसको कहा जाता है भट्टी काव्य, इसको लिखा है भट्टी ने। काव्यालंकार लिखी है भामह ने। हैग्रीववध इसको लिखा है भर्तृमेठ ने। और फो क्योंकि ये फाहियान जो चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया था चीनी यात्री, तो उसकी रचना है फो क्योंकि या फो कुओ की, इस प्रकार से लिखा हुआ सक। तो देखिए इस प्रकार की रचनाओं के बारे में अब इसमें किस किस का विवरण दिया गया है वो तो बहुत ज़्यादा हमें कोई देखने की आवश्यकता है नहीं। और बाकी एक आध बीच में क्योंकि उस काल के बारे में हम पढ़ते हैं तो एक आध ऐसी किताबें आ जाती हैं जो उस काल की नहीं है, जैसे ये क्षेमेंद्र वाली मैंने गलती से यहाँ पर लिख दी है। और भी आ, हो सकता है शायद भारवी और उस वाले में भी थोड़ा सा विद्वानों में मतभेद है कि वो उस काल के हैं या नहीं है, लेकिन फिर भी ये तो इतनी तो आप यहाँ पर आप याद रख ही लीजिए। फिर उसके बाद में एक किताब यहाँ पर शायद मेरे हिसाब से रह गई, एक किताब जो हाँ अमर सिंह की अमर कोश शायद मैंने नहीं लिखवाई। अमर कोश किसकी किताब है ये? अमर सिंह की, जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी कवि दरबार में थे नवरत्नों में अमर सिंह। और संस्कृत का विश्वकोश कहा जाता है इसमें, क्या कहा जाता है? संस्कृत का विश्वकोश। तीन कांडों में बटा हुआ है, इसलिए इसको त्रिकांड भी कह देते हैं, अमरकोश को त्रिकांड भी कह देते हैं। और इसके अलावा जैसे आपने अष्टाध्यायी किताब का नाम सुना होगा, जो पाणिनि की पाणिनि की अष्टाध्यायी किताब है, उसको पंडितों की माता कहा जाता है। उसी प्रकार से संस्कृत विद्वानों का यह कहना है कि जो अमरकोश है ये पंडितों का पिता कहा जाता है, और जो भी इन दोनों को ध्यान से पढ़ लेता है वो एक महान पंडित बन सकता है। तो जैसे पंडितों का पिता भी इसको कहते हैं। हैंडराइटिंग को क्या हो गया, पंडितों का पिता कहा जाता है। पंडितों की माता किसको कहा जाता है? अष्टाध्यायी को, जो पाणिनि की रचना है। इस काल की नहीं है तो इसमें नहीं लिखा हूं मैं किसकी रचना है, ये पाणिनि की है। ठीक है, तो ये कुछ इसके अंदर बातें होगी, बाकी किताबें मैंने लिखवा ही दी। अब और जो कालिदास का विवरण था वो हमने काफ़ी विस्तार से पढ़ लिया है। अब इनके जो कुछ गणितज्ञ वगैरह हैं, जैसे आर्यभट्ट की चर्चा आ जाती है, वराहमिहिर जो खगोल शास्त्री हैं उनकी चर्चा आ जाती है, उसके बारे में थोड़ा सा हम और लिख लेते हैं। ठीक है, विज्ञान, गणित और ज्योतिष संबंधी रचनाएं। तो विज्ञान और गणित और ज्योतिष में सबसे पहले जो रचना हम देखेंगे वो आर्यभट्ट की देखेंगे। और आर्यभट्ट के बारे में सामान्य जानकारी भी हम देख लेंगे कि जैसे इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, पाटलिपुत्र में हुआ था, पृथ्वी के बारे में, सूर्य और चंद्र ग्रहण के बारे में इन्होंने क्या बताया, इन सब बातों के बारे में हम थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं और इसकी किताब के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहला मैं नाम लिख देता हूँ आर्यभट्ट। आर्यभट्ट का जन्म हुआ था कुसुमपुर पाटलिपुत्र में।
और इनके द्वारा जो प्रमुख बातें बताई गई हैं वो ये है कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है। याद रखना कि इन्होंने ये नहीं बताया है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। कई बार ऐसे ऑप्शन लिख देता है कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है या कौन कौन से कथन सही है। जैसे आर्यभट्ट ने चंद्र ग्रहण की व्याख्या की है, आर्य ग्रहण ने सूर्य ग्रहण की व्याख्या की है, आर्य ग्रहण के ने बताया है कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है और आर्य ग्रहण ने बताया है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है। तो इसमें आपको गलत यदि ढूंढना हो तो आप ढूंढेंगे कि सूर्य के परिक्रमा करती है, ऐसा आर्यभट्ट ने नहीं बताया है। तो इसके अलावा और क्या बताया है, चंद्र ग्रहण व सूर्य ग्रहण की व्याख्या की है, चंद्र ग्रहण व सूर्य ग्रहण की व्याख्या की है, इसके बारे में जानकारी दी है। तीसरा, इन्होंने जो पाई और ये जो साइन होता है पाई का, पाई का दशमलव के चार स्थानों तक सटीक अनुमान इन्होंने लगाया। यानी जो पाई का मान होता है ना, पाई एक प्रकार की अपरिमेय संख्या होती है, मैंने साइंस गणित पढ़ाया था, बताया था, तीन पॉइंट एक चार एक पाँच ऐसा होता है, उसमें आगे बढ़ता जाता है। तो लगभग चार स्थानों तक इन्होंने ये मान बताया पाई का, जो कि बाद में काफ़ी सालों बाद में जब पश्चिम के वैज्ञानिकों ने, गणितज्ञों ने उसके बारे में खोजबीन की तो वो सही पाया गया, जो कि इन्होंने काफ़ी पहले ही बता दिया गया था। अब बात करते हैं इनकी रचनाओं के बारे में। जैसे कि प्रमुख तो आर्यभट्टीयम ही है जो कि चार भागों में बटी हुई है, बाकी जो इसकी रचनाएं हैं उनके बारे में भी हम देख लेते हैं। तो आर्यभट्ट की रचनाओं के बारे में, आर्यभट्ट की रचनाएं, सबसे पहले आर्यभट्टीयम, दूसरे नंबर पर दस गीतिका और तीसरे नंबर पर इनकी रचना आती है आर्य सिद्धांत। ये इनकी तीन महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं, आर्यभट्टिकम, आर्यभट्टियम, दशगीतिका और आर्य सिद्धांत। अब यदि इसमें भी आप थोड़ा सा और डिटेलिंग में जाना चाहो तो आर्यभट्टियम है वो चार भागों में बटी हुई है, गीतिका पाद, गोलपाद, गणित पाद, कालक्रिया पाद। तो उसके बारे में भी आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो। जैसे ये चार भागों में बटी हुई है, कौन कौन सी? गीतिका पाद, गणित पाद, कालक्रिया पाद और गोलपाद। इनमें से जो पहले के दो भाग हैं ये तो गणित संबंधी हैं और बाद के जो दो भाग हैं ये ज्योतिष संबंधी हैं। पहले दो दो भाग हैं वो गणित संबंधी हैं और बाद के जो दो भाग हैं वो ज्योतिष संबंधी हैं। ठीक है, तो ये आर्यभट्ट के बारे में जानकारी हो गई। फिर उसके बाद में दूसरा मैं यही बताने की कोशिश कर देता हूँ, चलो एक पेज और ले लेते हैं। वराह मिहिर, वराह मिहिर, जैसा कि हमने शुरू में ही चर्चा कर ली थी कि ये चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे। जो मैंने कालिदास के बारे नहीं, सॉरी अभी आर्यभट्ट के बारे में बताया कि उन्होंने ये नहीं बताया था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, वो इन्होंने बताया। इन्होंने बताया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है और जबकि चंद्रमा है वो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है, ये विवरण इन्होंने दिया। इसके अलावा वर्गमूल और घनमूल निकालने की विधि है वो इनके द्वारा बताई गई। तो ये बातें आप इसमें लिख सकते हैं। और जैसे उनका जन्म कुसुमपुर पाटलिपुत्र में हुआ था, इनका जन्म अवंती में हुआ था। अवंती का आजकल नाम क्या है? उज्जैन है। और इनकी किताबों के बारे में आप लिखोगे तो महत्वपूर्ण तो वही है एक जो कि इनकी पंच सिद्धांतिका है, लेकिन आप दूसरी आप लिखना चाहो तो बृहद जाति का और जो वृहद संहिता है उसके बारे में भी आप लिख सकते हो। तो इनका जन्म हुआ है अवंती, जिसके बारे में आप आज इसको लिख देंगे आज उज्जैन। और क्या है इन्होंने, पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है, परिक्रमा करती है, सूर्य नहीं सॉरी चंद्रमा, चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करता है, ये इन्होंने बताया। फिर उसके बाद में वर्गमूल व घनमूल निकालने की विधि बताई इन्होंने। तो ये तीन बातें आप याद रखना। वो मैंने आपको पॉइंट बताया है, वो शायद किसी एग्जाम में पूछा भी होगा कि किसने पृथ्वी के बारे में अपनी धुरी पर घूमने के बारे में बताया है और किसी ने पृथ्वी के सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने के बारे में बताया है। एक इंपॉर्टेंट बात है, ऐसे पॉइंट हम कई बार मिस कर जाते हैं तो हमें देख लेना चाहिए। हालांकि साहित्यिक कोई ये भी डिवाइड हो सकती है कि जो विज्ञान वाला पोर्शन है वो साहित्य में है या नहीं है, लेकिन ज़्यादातर लेखक भी लिख रहे हैं किताबों के बारे में, तो हमें भी विद्यार्थी, यदि मैं नहीं पढ़ाऊंगा ये पोर्शन तो विद्यार्थी कहेंगे कि आपने वो छोड़ दिया। हालांकि साहित्य में आप इसकी गणना करें न करें वो आपकी मर्जी है, इसकी किताबें आप जरूर पढ़ लें। बाकी ये जो सारा विवरण है वो साहित्य में आप नहीं भी पढ़ें तो भी चलेगा, लेकिन इनकी जो पुस्तकें पुस्तकें हैं वो तो आप लिख लेना। हालांकि उसको भी यदि आप विशेष रूप से उल्लेखित करके लिखना चाहें तो वो भी साहित्य की श्रेणी में वैसे नहीं आएंगी। साहित्य की श्रेणी में वही आएंगी जो हमने पीछे जो उस बॉक्स तक पढ़ा था। ये जो विज्ञान गणित वाली ना तो आर्यभट्ट वाली आएंगी न ये आएंगी। सिर्फ मैं एहतियात के तौर पर इनको आपको लिखवा रहा हूँ ताकि आपको कोई वहम नहीं रहे। तो इसकी किताबों के बारे में आप और लिख लीजिए। रचनाएं क्या हैं? पंच सिद्धांतिका, बृहत जातक और तीसरी है बृहत संहिता। ये तय आधा लिखो तो आधा लिख लो, नहीं पूरा लिख लो, एक ही बात है। इस प्रकार कर देते हैं बृहत संहिता। तो ये इनकी किताबें हैं। अब इसके बारे में और यदि आप इसको आगे बढ़ाओ तो जैसे किसी किसी में आपको ब्रह्मगुप्त का विवरण भी देखने को मिल जाता है, पुस्तकों में आपको विवरण देखने को मिल जाता है गुप्त काल के साथ में ही बहुत सारी पुस्तकों में आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन ब्रह्मगुप्त के आप जन्म की बात करें तो इनका जन्म हुआ है पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी में भीनमाल जालौर में, ठीक है। और गुप्त काल है वो समाप्त हो गया जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया पाँच सौ पचास ईस्वी में, ठीक है। तो ये इस काल के नहीं होंगे, तो इसलिए इनकी रचनाओं के बारे में आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। भीनमाल जालौर के हैं, कभी काम आ जाए तो आप लिख लेना। और इन्होंने गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दिया था, चक्रीय चतुर्भुज के बारे में जानकारी दी थी। और इनकी रचनाओं की आप बात करेंगे तो ब्रह्मस्फुट सिद्धांत, ब्रह्मस्फुट सिद्धांत कोई लिखना चाहे तो लिख लेना। ब्रह्मस्फुट सिद्धांत ये मेन है, तय है ये ब्रह्मस्फुट, ये इनकी प्रमुख रचना है जिसके बारे में सामान्य तौर पर पूछा जाता है। यदि आप इसकी दूसरी रचना का नाम लिखना चाहें तो खंड खाद्यक, खंड खाद्यक वो भी लिखना चाहो तो कोई लिख सकते हो। हालांकि मैं आपको पहले ही बता रहा हूं ये गुप्त काल से संबंधित नहीं है, सिर्फ आप ब्रह्मगुप्त नाम से मत जाएं। फिर इसके अलावा आप जैसे कुछ वैद्यों की बात करें, जैसे धन्वंतरी की चर्चा उसमें आ गई थी, उसमें जो पुस्तकों की सूची शायद उसमें मैंने धन्वंतरी का लिख रखा होगा, तो बाकी आ, शायद मैंने उसमें नहीं लिखा होगा, है ना। इनकी पुस्तक है एक धन्वंतरी निघंटु, एक साथ ही नाम आता है धन्वंतरी निघंटु, तो ये आयुर्वेद से संबंधित एक रचना है। सुश्रुत संहिता के बारे में आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, इनके बारे में भी ये कोई फिक्स नहीं है कि इसी के काल के हैं, नहीं बहुत सारे ऐसे हैं।
विद्वान हैं जिनके बारे में, उनके कालखंड के बारे में पर्याप्त जानकारी नहीं है। लेकिन सुश्रुत संहिता के बारे में आप तो सुश्रुत के द्वारा लिखी गई है, नाम से ही पता चल रहा है, और शल्य चिकित्सा की जानकारी मिलती है और शल्य चिकित्सा से संबंधित 121 उपकरणों की सूची इसके अंदर दी गई है, कोई लिखना चाहे तो लिख सकता है। इसके अलावा और भी कई सारे इसमें आपको, जैसे बहुत सारी किताबों में आपको देखने को मिल जाएंगे कि किसी ने भास्कराचार्य लिख रखा है और किसी ने और लिख रखा है, वो बाद के काल के हैं, वो हैं ही नहीं गुप्त काल के, तो उनके बारे में आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है। जैसे बागभट्ट के बारे में भी लिख देते हैं, वो भी सातवीं शताब्दी में आते हैं। जैसे बागभट्ट की किताब है अष्टांग हृदय, अष्टांग हृदय महत्वपूर्ण ग्रंथ है, लेकिन ये इस काल का नहीं मान सकते आप सामान्य तौर पर। बागभट्ट की है ये, ठीक है। तो लेकिन ये सातवीं शताब्दी के हैं, ज़्यादातर विद्वानों ने सातवीं शताब्दी का ही माना है, तो इसलिए हम इसको नहीं लिखेंगे, इसके अंदर आपको कोई ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। फिर उसके बाद में आती है पुराणों की चर्चा। पुराण, अब चूंकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि सामान्य तौर पर अंतिम रूप से या मुख्य रूप से इनका रचना काल ये जो गुप्त काल है वही माना जाता है, तो इनके संबंध में थोड़ी थोड़ी बात आप देख लीजिए कि एक तो पुराणों का शाब्दिक अर्थ क्या है, प्राचीन। पुराण का मतलब है प्राचीन। इसमें जो विभिन्न प्रकार के देवी देवता हैं, विष्णु है, पार्वती है, दुर्गा है, इनके बारे में विवरण आपको देखने को मिलता है। इसमें आपको राजवंशों के बारे में जानकारी देखने को मिलती है, उस समय के समाज के बारे में, और भी संसार की उत्पत्ति के बारे में, इस प्रकार की काफ़ी कुछ बहुत सारे रचनाएं देखने को मिलती हैं। तो पुराणों की संख्या है अट्ठारह। शाब्दिक अर्थ तो हो गया प्राचीन। पुराणों की संख्या ये हो गई आपकी अट्ठारह, ठीक है। इसके बाद में यदि हम चर्चा करें तो सबसे प्राचीन, ये लिखवा लेता हूँ, इसमें कुछ मुख्य मुख्य बातें हैं। ये तो साहित्य वाले में आपके पोर्शन में थोड़ी सी आप लिख लेना, धार्मिक साहित्य में आ ही जाएगी ये। तो सबसे प्राचीन है वो मत्स्य पुराण है। फिर उसके बाद में हम चर्चा करते हैं सबसे बड़ा कौन सा है, सबसे बड़ा पुराण कौन सा है, और एक साथ में इसके आप याद रख लेना सबसे छोटा कौन सा है। तो सबसे बड़ा है आपका स्कंद पुराण और सबसे छोटा है आपका ब्रह्मांड पुराण, ठीक है। तो सबसे प्राचीन हो गया, सबसे बड़ा हो गया, सबसे छोटा हो गया। फिर कुछ और भी है, जैसे सबसे सुरक्षित भी लिखवा देते हैं कई बार, सबसे सुरक्षित कौन सा है, तो ये है आपका विष्णु पुराण। कौन सा है? विष्णु पुराण। अठारह है, तो सबके बारे में तो हमें चर्चा यहाँ पर नहीं करनी है, लेकिन फिर भी कुछ आपको मुख्य मुख्य आपको मैं लिखवा देता हूँ। फिर इसमें देखिए वंशों की जानकारी के संबंध में आप लिख लो। मौर्य वंश की जानकारी किस पुराण से मिलती है?
विष्णु पुराण से। शुंग वंश की जानकारी किस पुराण से मिलती है? शुंग वंश की जानकारी किस पुराण से मिलती है? तो ये मिलती है मत्स्य पुराण से। और शुंग ही क्यों, सातवाहनों की भी इसी से मिलती है। मुख्य जो हमारा है गुप्त वंश की जानकारी किससे मिलती है, क्योंकि गुप्तों के बारे में हम पढ़ रहे हैं को, तो गुप्त वंश की जानकारी किस पुराण से मिलती है? तो ये है हमारा वायु पुराण। ठीक है, पुराणों के बारे में मुख्य मुख्य इतनी बातें तो आपको याद रख ही लेनी चाहिए। और भी यदि हम इसमें चर्चा करें तो सबसे बड़ा हो गया, छोटा हो गया, सुरक्षित हो गया। एक विश्वकोश, पुराणों का विश्वकोश ये कहा जाता है दो पुराणों को, अग्नि पुराण, अग्नि पुराण और दूसरा है भविष्य पुराण। इन दोनों पुराणों को कहा जाता है पुराणों का विश्वकोश। इसके अलावा एक बात इसमें रह गई, सबसे प्रचलित कौन सा है या सबसे प्रसिद्ध कौन सा है, इसमें बारे में आप लिख सकते हो, या लोकप्रिय शब्द ठीक रहेगा, सबसे लोकप्रिय कौन सा है? ये पुराण है आपका भागवत पुराण। भागवत पुराण, जिसमें विष्णु के अवतारों में आप देखते हैं कि बुद्ध को, कपिल मुनि को, इनको भी बुद्ध के अवतारों में शामिल कर लिया गया था। वो आपका भागवत पुराण है, ये सर्वाधिक लोकप्रिय पुराण है। तो पुराणों की रचना इस काल के दौरान हुई है, तो वो आप इसमें ध्यान में रख लें। इसके अलावा एक चीज़ और लिख लो आप इसमें, स्मृतियों की रचना भी, कई सारी स्मृतियां थी, उसकी भी रचना इस काल के दौरान हुई है। कौन कौन सी स्मृतियों की रचना, जैसे कि याज्ञवल्क्य स्मृति की रचना इसके अंदर हुई है, पाराशर स्मृति की रचना इस काल के दौरान हुई है। नंबर तीन पर यदि मैं बताऊं तो बृहस्पति की रचना इस कालखंड के दौरान हुई है। फिर उसके बाद में नंबर चार पर नारद जो स्मृति है उसकी रचना इस काल के दौरान हुई है। पाराशर हो गया, याज्ञवल्क्य हो गया, बृहस्पति हो गया, कात्यायन, कात्यायन इस स्मृति की रचना भी इस काल के दौरान हुई है। तो पुराणों को पढ़ा है तो स्मृतियों की भी एक प्रकार से साहित्य में ही आ जाएंगी, तो इन स्मृतियों की रचना भी इस कालखंड के दौरान हुई है। तो ये हमारा पूरा विवरण हो गया इसके बारे में, जिसमें हमने थोड़ी सी एक्स्ट्रा जानकारी भी पढ़ ली। उसको आप कोशिश कीजिएगा कि आप ज़्यादा नोट डाउन न करें, जो मैंने आपको बताया कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं है। बाकी जो साहित्य संबंधित और बातें हैं उनकी भी यदि विज्ञान, गणित, ज्योतिष के क्षेत्र में आप ज़्यादा बातें नहीं भी याद रखें तो उनकी सिर्फ किताबों किताबों के बारे में आप याद रख लेंगे तो भी आपका लगभग उससे काम चल जाएगा। तो ये वीडियो था, आपको कैसा लगा है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे आप, मुझे पता है ये जितने जिसने इतना वीडियो देख ही लिया है तो वो निश्चित रूप से सब्सक्राइब तो करके ही जाएगा। तो लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें, इससे चैनल को थोड़ी हेल्प मिलती है। धन्यवाद।